प्रलय यानी कि सामने मौत, और वक्त ऐसा जब आपके सामने आपके अपनों की जान जा रही है और आप कुछ नहीं कर सकते, आप बिल्कुल बेबस हैं। घड़ी की सुई जैसे एक एक सेकंड चल रही होती है, ठीक वैसे ही आप दो इमोशन से गुजर रहे होते हैं। पहला, खुद की मौत का डर और दूसरा, अपनों को खोने के गम। अब केरल के वायनाड में इसी तरह तरह की जबरदस्त प्रलय आई। 170 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई और हजारों की संख्या में ऐसे लोग जो घायल हुए। इनमें सैकड़ों ऐसे जिन्होंने मौत को करीब से देखा, अपनों को बिल्कुल अपने सामने खो दिया। अब इस खोने बचने के बीच की कई सारी अनगिनत कहानियां भी सामने आई हैं और उन्हीं में से एक कहानी है सुजाता और उनके परिवार की। अब इनकी कहानी आपको न सिर्फ भावुक कर देगी बल्कि भगवान, आस्था और विश्वास की ऐसी डोर से बांधेगी जिसे आप हमेशा सहेज कर रखना चाहेंगे। सुजाता और उनका परिवार फिलहाल राहत शिविर में है, लेकिन उन्होंने जब अपने बचने की कहानी बताई तो मानो गणेश भगवान ने साक्षात आकर उनकी रक्षा की हो, ये माना गया। दरअसल मंगलवार के तड़के भूस्खलन में बचने की कहानी में उनके हिम्मत के अलावा तीन हाथियों का ऐसा योगदान सामने आया जिसे पढ़कर आप भावुक हो जाएंगे। रिपोर्ट के मुताबिक सुजाता अपने पति, बेटी और दो पोते पोतियों के साथ चूरलमाला की वादियों का आनंद लेने के लिए वो वहां पर पूरा परिवार पहुंचा था और उन्हें बिल्कुल इस बात का आभास नहीं था कि एक बहुत बड़ी आपदा उनका इंतजार कर रही है। सोमवार मंगलवार के दरमियान की जो रात थी तब वो गहरी नींद में परिवार सोया हुआ था कि तभी अचानक से ही कुछ जबरदस्त फटने की आवाज यहाँ पर आई। अब बाहर निकलकर देखा तो चारों तरफ चीख पुकार मच चुकी थी। उनके घर में जहां वो सब ठहरे हुए थे, पहाड़ का मलबा यहाँ पर घुसने लगा था, यानी कि बहुत बुरी हालत हो चुकी थी। अब सुजाता को उस वक्त ये पता चल चुका था एक बहुत बड़ी आफत दस्तक दे चुकी है। पहाड़ के मलबे को मात देती हुई सुजाता किसी तरह सुरक्षित पहाड़ी तक जरूर पहुंच गई, लेकिन यहां पहुंचते ही जो देखा उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। सुजाता अपने परिवार के संग भूस्खलन के मलबे से बचकर पहाड़ी पर पहुंची तो वहां पर घुप अंधेरा, बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ था। उनको कुछ नजर नहीं आ रहा था और उनको ये लगा कि पास में कोई विशालकाय चीज खड़ी हुई है और जब देखा तो उनके पास तीन विशालकाय हाथी खड़े हुए थे, एक हाथी और दो हथनी। और उन्हें जब लगने लगा कि मौत तो अब बिल्कुल तय है, अब बचा ही नहीं जा सकता, सुजाता अपने पति, बेटी और पोते पोतियों से लिपट कर भगवान से प्रार्थना करने लगी कि किसी तरह से उनको भगवान बस बचा ले। और चमत्कार हुआ। उन्होंने देखा कि आपदा का असर सिर्फ इंसानों पर नहीं, जानवरों पर भी हुआ है। जानवर भी वहां पर बहुत डरे सहमे लग रहे थे। उन्होंने बताया कि मैंने हाथी से प्रार्थना की कि हम एक आपदा से बच गए हैं और रात के लिए हमें यहाँ रुकने के लिए बस एक रात की और मोहलत दे दी जाए। हमने हाथी से हमें बचा लेने के लिए भी कहा। अब सुजाता उस पल को याद करते हुए ये बताती हैं कि हम हाथी के पैरों के बिल्कुल करीब थे, लेकिन ऐसा लग रहा था कि वो हमारी परेशानी को समझ रहा था।
वो बताती हैं कि सुबह छह बजे तक वो वहीं पर रहे और हाथी तब तक हमारे साथ खड़े रहे जब तक कि हमें सुरक्षित वहां से रेस्क्यू नहीं कर लिया गया। उन्होंने आगे बताया कि मैंने देखा कि भोर होते ही हाथी की आंखें यहाँ पर भर आई हैं। सुजाता और उनके परिवार को लगता है कि हाथी के रूप में साक्षात गणेश जी वहां पर थे और उन्होंने उनकी जिंदगी को बचा लिया। तीनों हाथियों ने जिस तरह पूरी रात उनके परिवार को प्रोटेक्ट किया, वो कोई दैवीय शक्ति ही जरूर रहा होगा। अब जैसे ही ये खबर सामने आई और उसके बाद जब सुजाता ने अपनी कहानी बताई तो अब पूरा गांव इस वक्त बहुत हैरान है और हर कोई इसे ईश्वर का चमत्कार ही कह रहा है। आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही तमाम कहानियां, खबरें देखने के लिए आप News18 India के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।